नमस्कार, मैं ललित सोनी drishti ias की Editorial Analysis श्रृंखला में आपका एक बार फिर स्वागत करता हूँ। आज जो editorial हम डिस्कस करेंगे वो Uniform Civil Code से रिलेटेड है और इसे the Hindu newspaper से लिया गया है। इसका टाइटल है India needs uniform civil code, जो कि आ, हमारे former vice president of India mister Venkaiah Naidu ने लिखा है। उन्होंने बताया कि कैसे भारत को अभी Uniform Civil Code की ज़रूरत है। तो चलिए देखते हैं ये आर्टिकल क्या बात करता है। इस आर्टिकल की आउटलाइन देख लेते हैं। इसके अंदर इंट्रोडक्शन में ऑथर ने बताया कि कैसे भारत एक डाइवर्स कंट्री है और यहाँ पे कैसे अलग-अलग पर्सनल लॉज जो है इम्प्लीमेंटेड है। उसके बाद क्यों हमें UCC की ज़रूरत है। उसके बाद इन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट्स के बारे में कुछ बात की है कि उस वक्त क्या सिनेरियो रहे थे और क्या बातचीत हुई उस, इस टॉपिक को लेकर के और क्या निष्कर्ष निकाला गया। ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे कि कैसे आर्टिकल 44 जो है वो डीपीएसपी का पार्ट बना और उसके बाद भारत के लिए अभी क्यों UCC इम्पोर्टेंट है। ठीक है, इससे क्या जो है चेंजेस आ सकते हैं। उसके बाद इसको आर्टिकल को कंक्लूड करते हुए ऑथर ने एक अपील की है रीडर्स से, जो हम देखेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया कि भारत एक डाइवर्स देश है, विभिन्नताओं का देश है। यहाँ पे डिस्टिंक्ट पर्सनल लॉज, बहुत सारे पर्सनल लॉज हैं जो डिफरेंट डिफरेंट कम्युनिटीज़ फॉलो करती है। ठीक है, और Uniform Civil Code के ना होने की वजह से यहाँ पे इनइक्वलिटीज़ और इनकन्सिस्टेंसीज जो है बढ़ती हुई नज़र आई है। ठीक है, तो जिसकी वजह से जो है भारत की प्रोग्रेस में, किसी देश की प्रोग्रेस में काफ़ी हिंड्रेंस पैदा होती है जहाँ पे इनइक्वलिटीज़ और इनकन्सिस्टेंसीज होती है। ठीक है, इसके अलावा उस, जब प्रोग्रेस में हिंड्रेंस पैदा होती है उसके साथ साथ आपके इकोनॉमिक और जेंडर जस्टिस पे भी ऑब्स्ट्रक्शंस होते हैं, उनमें भी एक अड़चन पैदा होती है। ठीक है, जैसे कि लास्ट वीक में प्रधानमंत्री मोदी ने भी जो है इस बारे में बात की है कि आप हमें जो है Uniform Civil Code जो है इम्प्लीमेंट कर देना चाहिए। तो Uniform Civil Code है क्या? Uniform Civil Code का मतलब है कि वन लॉ अप्लाइज ऑल, मतलब कि पूरे देश में सब सिटीजन्स पे एक ही प्रकार का कानून अप्लाई किया जाएगा। जो ये पर्सनल लॉज हैं आपके, उनको रिप्लेस कर दिया जाएगा। ठीक है, पर्सनल लॉज से यहाँ पे मतलब है कि वो लॉज जो किसी कस्टम, ट्रेडिशन या फिर किसी पर्टिकुलर रिलीजियस प्रैक्टिस ठीक है, या फिर किसी और सोशल डिक्टम की वजह से अपनाए गए हैं, ठीक है, वो पर्सनल लॉज के क्राइटेरिया में आते हैं। तो अगर हम आज की बात करें तो अगर देख सकते हैं हम कि ये पर्सनल लॉज जो है मैरिज, डिवोर्स, अडॉप्शन, इनहेरिटेंस, इन सब चीज़ों में जो है अभी भी इंडिया में पर्सनल लॉज को फॉलो किया जाता है। अलग अलग कम्युनिटीज़ के अलग अलग पर्सनल लॉज है, जैसे मुस्लिम्स के लिए अलग पर्सनल लॉज है, जो है पारसीज के लिए अलग पर्सनल लॉज है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि इन UCC की जो है लीगैलिटी कहाँ से आती है या फिर आपका इसकी लीगैलिटी का सोर्स क्या है, इसकी वैधता का सोर्स क्या है। तो इसके तीन सोर्स हैं। एक तो आप कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, ठीक है। तो जब हम कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया की बात करते हैं तो आर्टिकल 44 में इसकी बात की गई है, जो कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल है। स्टेट को कुछ गाइडलाइंस हैं कि state shall endeavour to secure for the citizens a uniform civil code throughout the territory of India, कि भारत की पूरी टेरिटरी के अंदर स्टेट को Uniform Civil Code जो है लाने के लिए कार्यरत होना चाहिए। ये एक गाइडलाइन है जो स्टेट को दी गई है। इसके अलावा जो दूसरा सोर्स है आपका वो है आपका कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की डिबेट्स, ठीक है, कि उन डिबेट्स में क्या अ, इसके फेवर में और क्या इसके अगेंस्ट में आर्ग्यूमेंट्स हुए थे, और उनके बेसिस पे हम जो है इंटेंट डिसाइड करेंगे कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने वाले जो लोग थे उनका क्या इसके पीछे इंटेंट था, ठीक है। और तीसरा जो सोर्स है आपका वो है सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट। सुप्रीम कोर्ट ने काफ़ी जजमेंट्स में जो है UCC के बारे में बातचीत की है, हम देखेंगे आगे कि कैसे वो चीज़ें इफेक्ट करती है, ठीक है। अब इसका बैकग्राउंड देख लेते हैं। 1835 में जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक रिपोर्ट दी। उस रिपोर्ट के अंदर में uniformity in codification of Indian law, कि आपको भारतीय जो कानून है उसके अंदर यूनिफॉर्मिटी लानी है, मतलब आपको एक जगह उनको कोडिफाई करना है। तो उस वक्त इन्होंने आपके क्रिमिनल लॉज, कॉन्ट्रैक्ट लॉज और एविडेंस लॉज इनको कोडिफाई किया, लेकिन they did not touch the personal laws, क्योंकि उस वक्त तक वो इन पर्सनल लॉज के साथ फेमिलियर नहीं थे और पर्सनल लॉज जो है वो एक सेंसिटिव टॉपिक भी होता है, ठीक है। फिर अब देखेंगे कि 1858 के अंदर क्वींस प्रोक्लेमेशन आती है और क्वीन उसमें बोलते हैं कि हम जो है भारतीय राजाओं के या भारतीय जनता के जो आंतरिक मामले हैं उनमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि उन्होंने देखा कि पिछली बार जब 1857 में किया था तो क्या नतीजा निकला था, ठीक है, उससे सीख लेकर के इन्होंने बोला कि हम पर्सनल लॉज को टच नहीं करेंगे। फिर उसके बाद 1941 के अंदर जो है बी एन राव कमेटी बनती है, उसका जो है ऑब्जेक्टिव था हिंदू लॉज को कोडिफाई करना। इस कमेटी ने पोस्ट इंडिपेंडेंस भारत के आज़ाद होने के बाद जो है अपने रिकमेंडेशन दी और उसके बेसिस पे एक हिंदू सक्सेशन एक्ट जो है इम्प्लीमेंट किया गया, इनेक्ट किया गया। इसके बेसिस पे जो है पहले जो भारतीय महिलाओं को या बेटियों को जो है इनहेरिटेंस, जो आपकी पैतृक संपत्ति है उसमें जो है हिस्सा नहीं दिया जाता था, इस लॉ के बाद उनमें उसको हिस्सा दिया जाने लगा, ठीक है। फिर उसके बाद भी भारत में सेपरेट पर्सनल लॉज जो है वो बने रहे, जैसे मुस्लिम्स के लिए, क्रिश्चियंस के लिए, पारसीज के लिए अलग अलग लॉज है जो अलग अलग फॉलो करते हैं, ठीक है। इसके बाद गवर्नमेंट ने जो है काफ़ी साल तक इनिशियली गवर्नमेंट की अप्रोच थी कि हम लोग ऐसा कोई इंटरफेरेंस नहीं करेंगे पर्सनल लॉज में, ठीक है। फिर यूपीए गवर्नमेंट आती है, यूपीए गवर्नमेंट बोलती है कि जब तक कि कम्युनिटी के अंदर से इस तरीके का चेंज नहीं आता है तब तक हम इसको जो है चेंज छेड़छाड़ नहीं करेंगे इनके अंदर। फिर एनडीए गवर्नमेंट, जिनका जो है आप देख सकते हैं कि मैनिफेस्टो का पार्ट है UCC को इम्प्लीमेंट करना। तो चलिए देखते हैं आगे क्या होता है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर क्या बातचीत हुई। मैंने आपको लीगलिटी के बारे में बता दिया है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जो है आर्टिकल 44 के अंदर इसकी बात करता है। फिर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स के बारे में बात करेंगे अभी हम, और उसके बाद हम लोग सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स के बारे में बात करेंगे। तो इन डिबेट्स के अंदर बाबा साहब ने बोला कि अगर आपको जेंडर जस्टिस चाहिए या फिर जो वल्नरेबल सेक्शंस हैं उनको इक्वलिटी देनी है, ठीक है, तो आपको Uniform Civil Code लाना चाहिए, ठीक है। अगर आपको सोशल रिफॉर्म्स करने हैं, सोशल इविल को हटाना है, तो आपको Uniform Civil Code ले आना चाहिए। फिर यहाँ पे लिखा गया है कि बाबा साहब के अलावा जो है अलादी कृष्ण स्वामी अय्यर और के एम मुंशी जो है वो भी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में UCC के फेवर में थे। तो इन्होंने बोला कि आ, बाबा साहब ने कहा कि हम लोग को समझ में नहीं आ रहा है कि हम रिलीजन को इतनी ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंस क्यों दे रहे हैं जब बात लॉज की है। लॉज में लेजिस्लेचर को इंक्रोच करने का अधिकार होना चाहिए, इवन पर्सनल लॉज के अंदर भी। ये उनका आर्ग्यूमेंट था, उनका ओपिनियन था। और उसके बाद उन्होंने बोला कि अगर हमको सोशल रिफॉर्म्स करने हैं, ठीक है, क्योंकि भारत का जो उस वक्त का जो सिस्टम था उसके अंदर बहुत सारी इनइक्वलिटीज थी, डिस्क्रिमिनेशंस था और और भी बहुत सारी रूढ़िवादी परंपराएं चल रही थी। तो अगर आपको सोशल रिफॉर्म्स करने हैं तो आपको UCC ले आना चाहिए और यूनिफॉर्मिटी लानी होगी लॉज के अंदर, ठीक है। और इसमें लिखा गया था कि अगर आप पर्सनल लॉज को है, पर्सनल लॉज को आपको स्टेट के जुरिस्डिक्शन के अंदर में ले आना चाहिए।
फिर जो है अलादी कृष्णस्वामी अय्यर ने भी बोला था कि हम लोग को कोशिश करनी चाहिए to arrive at a common measure of agreement, कि मतलब हमको एक कॉमन फ्रेमवर्क पे एग्री करना चाहिए और फिर उसे इम्प्लीमेंट करना चाहिए इन पर्सनल लॉज के रेस्पेक्ट में, ठीक है। फिर जब हम के एम मुंशी की बात करते हैं तो उन्होंने बोला कि हम लोग को जो है वे ऑफ लाइफ जो है इंडिया का सेक्युलर बनाना चाहिए, ठीक है, और यूनिफाइड और सेक्युलर वे ऑफ लाइफ बनाना चाहिए, जहाँ पे हम लोग जब पर्सनल लॉज की बात करते हैं, मैरिज, एडॉप्शन वगैरह की बात करते हैं, ये सब चीज़ें जो है सेक्युलर स्फेयर में होनी चाहिए, ठीक है। उनका कहना था कि इन सब चीज़ों का रिलीजन से क्या लेना देना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सिंस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर जो है कॉन्सेंसस नहीं बन पाया कि इन लोग के जो आर्ग्यूमेंट थे फॉर और अगेंस्ट के बेसिस पे हम लोग एक आ, आ, सहमत नहीं हो पाए, एक मत नहीं हो पाए, तो उसकी वजह से हमने आर्टिकल 44 को मतलब UCC को जो है वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल में रखा कि चलिए अभी हम लोग सहमत नहीं है, लेकिन स्टेट को जो है आगे भविष्य में जो है UCC को इम्प्लीमेंट करना होगा, ठीक है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट की क्या पोजीशन है, तो हमने देखा कि एक 1985 के अंदर शाहबानो केस था जिसमें मेंटेनेंस की बात की गई थी। शाहबानो जो है वो एक मुस्लिम महिला है जो मेंटेनेंस क्लेम करती है आपके सेक्शन 125 ऑफ सीआरपीसी के अंदर, लेकिन जो इनके हस्बैंड है उनका कहना था कि भाई मुस्लिम लॉज में ऐसी कोई बात नहीं है मेंटेनेंस की, तो हम मेंटेनेंस नहीं देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैसे कॉमन लॉ में और पर्सनल लॉ में क्लैश यहाँ पे था। फिर सरला मुदगल केस, इस केस के अंदर भी एक हिंदू हस्बैंड कन्वर्ट हो जाते हैं इस्लाम में, सो दैट वो किसी एक और महिला से शादी कर सके, क्योंकि इस्लाम में आप जानते हैं पॉलीगेमी अलाउड है, ठीक है। तो यहाँ पे भी पर्सनल लॉज की वजह से जो है किसी फीमेल के राइट्स अफेक्ट होते हैं। फिर Indian young lawyers association case था, इसके अंदर भी सिमिलर बात कही गई है कि भाई जो सुप्रीम कोर्ट चाहता है कि UCC को इम्प्लीमेंट कर देना चाहिए, भारत को अब इसकी ज़रूरत है, लेकिन डिस्पाइट रिकॉग्नाइजिंग द फैक्ट, इस बात को मानते हुए कि भारत को UCC की ज़रूरत है, सुप्रीम कोर्ट ने को जो है स्टेट को ऐसे एक्सक्लूसिव डायरेक्शंस नहीं दिए, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जानती है कि भारत में एक सेपरेशन ऑफ पावर है और उसके आधार पर जो है लॉ बनाने का अधिकार लेजिस्लेचर का है, जो है सुप्रीम कोर्ट का या फिर जुडिशरी का नहीं है, ठीक है। तो ये तो थी सुप्रीम कोर्ट की पोजीशन, ठीक है। अब देखते हैं कि इसकी एसेंस, आर्टिकल की एसेंस क्या है और इस आर्टिकल में कैसे बताया गया कि अब हमको Uniform Civil Code अपना लेना चाहिए, इसकी ज़रूरत क्यों है। एक तो आपको फंडामेंटल राइट्स सबके सेफगार्ड करने के लिए, जब हम सबकी बात कर रहे हैं तो इसमें वुमेन्स वल्नरेबल सेक्शंस की बात कर रहे हैं। हमने पीछे देखा कि कैसे पर्सनल लॉज की वजह से वुमेन्स के राइट अफेक्ट होते हैं, ठीक है। तो एक ये चीज़ थी। उसके बाद promotion of equality and justice, कि भाई समानता और न्याय की भावना को जब अगर हमको प्रमोट करना है तो इसलिए हमको UCC जो है अप्लाई इंप्लीमेंट कर देना चाहिए।
टू रिड्यूस सोशल इनइक्वलिटीज़, ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि समाज में जो सोशल इनइक्वलिटीज़ हैं अलग कानूनों की वजह से, उसको रिड्यूस करने के लिए। रिड्यूस जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, ये भी हम इस बारे में बात कर चुके हैं, ठीक है। सपोर्ट नेशनल इंटीग्रेशन, अगर पूरे देश में एक कानून होगा तो वो ऑब्वियसली वो एक नेशनल इंटीग्रेशन की भावना को जन्म देता है। उसके बाद सिंप्लीफाई द लीगल सिस्टम, अभी हमारे पास बहुत सारे कानून हैं, अलग-अलग कानून है, उसकी वजह से जो क्या है कि अलग-अलग लोगों पे अलग-अलग पर्सनल लॉज अप्लाई होते हैं, तो बहुत सारे कानून होने की वजह से एक जो है कन्फ्यूजन भी क्रिएट हो जाता है। जैसे मैंने बताया आपको मेंटेनेंस को लेकर के जो है इशू हो गया सीआरपीसी में और आपके पर्सनल लॉज के अंदर। तो जब आप इन लॉज को कोडिफाई करके यूनिफॉर्म कर देंगे तो लीगल सिस्टम आपका जो है वो सिंप्लीफाई हो जाएगा, और इससे क्या है पेंडेंसी, कोर्ट के ऊपर जो बर्डन है वो कम होगा, ठीक है। और जैसे कि बहुत सारे ऐसे सेक्शंस हैं जो इस बात से सहमत नहीं करते हैं कि भारत में UCC होना चाहिए, तो वे फॉरवर्ड ये होना चाहिए कि आपके ऐसे कुछ डाउट है या ऐसे डिसएग्रीमेंट्स हैं उसको आप एड्रेस करेंगे through debate and constructive engagement. मतलब आपको स्टेक होल्डर्स के साथ बातचीत करके इस तरीके की जो डिसएग्रीमेंट है उनको सॉर्ट आउट करना होगा। अभी आप देखेंगे कि हमारी जो करंट Law Commission है, ट्वेंटी सेकेंड Law Commission ने भी स्टेक होल्डर्स से, पीपल्स से जो है UCC पे व्यूज़ मांगे हैं। ऐसा सिमिलर कार्य जो है ट्वेंटी फर्स्ट Law Commission के द्वारा भी किया गया था। तो हम लोग ये व्यूज़ लेकर के आ, फिर डिसाइड कर सकते हैं, स्टेक होल्डर से बातचीत करके कर सकते हैं कि हमारा फ्यूचर कोर्स क्या होना चाहिए। फिर जो ये हम लोग क्यों बात कर रहे हैं कि ये पर्सनल लॉज जो है वो यूनिफॉर्म हो जाने चाहिए, ठीक है। सीधी बात है, इक्वल अपॉर्चुनिटी और इक्वल प्रोटेक्शन टू ऑल। कानून की नज़रों में सबको इक्वल प्रोटेक्शन होना चाहिए और सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, ठीक है। इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हर जगह यूनिफॉर्म लॉज हो, ठीक है। और जो ये पर्सनल लॉज हैं वो आपके कॉन्स्टिट्यूशन के साथ कंफर्म करने चाहिए, मतलब कि पर्सनल लॉज जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के अल्ट्रावायरस नहीं होने चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन के फ्रेमवर्क के अंदर अंदर होने चाहिए। फिर आपके आर्टिकल 14 और 21 इनको भी कंफर्म करने चाहिए, इनके साथ जो है किसी तरीके की इनकंसिस्टेंसी नहीं होनी चाहिए। आर्टिकल 14 जो है आपकी इक्वलिटी की बात करता है, तो हमने देखा कि इस पूरे आर्टिकल में हमने बेसिकली बात यही की है कि इक्वलिटी मिलनी चाहिए सबको। दूसरा आर्टिकल 21 जो लाइफ और डिग्निटी, पर्सनल लिबर्टी और लाइफ विद डिग्निटी की बात करता है, ठीक है। तो इक्वलिटी होगी तभी इंसान अपनी डिग्निटी जो है इंश्योर कर सकेगा।
अब जो मैंने बताया कि ऑथर ने अपील की है, वो अपील ये है कि आपको UCC को, Uniform Civil Code को as a instrument of social reform देखना चाहिए। आपको देखना चाहिए कि इससे सोशल रिफॉर्म्स कैसे हो सकते हैं, ठीक है। आपको इससे थ्रेटन फील करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। प्रोटेक्शन अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन, कि जो भेदभाव है महिलाओं के या वल्नरेबल सेक्शंस को लेकर के, वो डिस्क्रिमिनेशन जो है इससे UCC से ख़त्म होगा, ठीक है। A legislation to guarantee equal human rights, ठीक है, ये इक्वलिटी और ह्यूमन राइट्स की बात करता है यहाँ पे। तो ऑथर ने ये डिस्कस किया, आर्टिकल यहीं पे कंक्लूड होता है, लेकिन हम एक और एस्पेक्ट देख लेते हैं इसका कि UCC को इम्प्लीमेंट करने के हर्डल्स क्या-क्या है, ठीक है। तो आप देखेंगे कि आर्टिकल 44 जो UCC की बात करता है और आर्टिकल 25 जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात करता है, तो यहाँ कुछ लोग ये कहेंगे कि भाई आप Uniform Civil Code की वजह से जो है ये राइट टू फ्रीडम को अफेक्ट करोगे, क्योंकि कोई इंसान अपने रिलीजियस प्रैक्टिसेस क्या कर रहा है वो उनके फ्रीडम ऑफ रिलीजन का पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे एक ये कॉन्फ्लिक्ट आता है जो कि बहुत एक सेंसिटिव टॉपिक है, ठीक है। उसके बाद दूसरा हर्डल है कि प्रैक्टिकल डिफिकल्टी इन इम्प्लीमेंटेशन, कि हमारे पास इतने डाइवर्स लॉ है, इतने डाइवर्स पर्सनल लॉज है, उनको यूनिफॉर्म करना ही अपने आप में एक बहुत हरक्यूलियन टास्क है, ठीक है। दूसरा फिर ट्राइबल कस्टम्स, हमको पता है ट्राइबल्स जो है वो अपने आप को पहले ही अलग समझ रहते हैं, वो शाही है मेन स्ट्रीम कॉन्टेक्ट से को लेकर के, तो उस केस में उनके कस्टम्स के साथ कैसे डील किया जाएगा। फिर मिसकॉन्सेप्शंस अबाउट UCC, कि जैसे मैंने बोला कि कुछ सेक्शंस हैं जो थ्रेटन फील करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि UCC जो है वो उनके पर्सनल बिलीफ्स पे अटैक कर रहा है, बट ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये कुछ हर्डल्स है। अब इनका वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड मैंने आपको बताया था कि आपको डिबेट, ठीक है, डिस्कशन और जो है कंस्ट्रक्टिव इंगेजमेंट, कि आपको बातचीत करके, स्टेक होल्डर से बातचीत करके, उनको समझा बुझा करके एक जो है फ्रेमवर्क पे एग्री करना होगा जो सबको, सब पे अप्लाई होगा और सबको एक्सेप्टेबल भी होगा, ठीक है। तो आज के Editorial Analysis में इतना ही, आपसे फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए have a good day, thank you.